है कि चुनावी समर समीकरण इस बार क्या होगा भाजपा का?
चुनावी समीकरण क्या होगा, ये तो आगे आने वाला समय बताएगा। लेकिन जिन जिन लोगों ने भाजपा को खड़ा किया, जिन जिन लोगों ने भाजपा को ज़िंदा किया, जिन जिन लोगों ने भाजपा को जन जन तक पहुँचाया, भाजपा ने उन लोगों को गिन गिन करके किनारे कर दिया है। भाजपा ने कभी किसी भी राम जन्मभूमि आंदोलन से संबंधित किसी व्यक्ति से कुछ भी नहीं पूछा। और मुझे ऐसा लगता है कि आगे आने वाले दिनों में राम का नाम लेने वाले के ऊपर भी खतरा हो जाएगा। जो राम का नाम लेगा, जैसे रावण के ज़माने में था, राम का नाम कोई लेता था तो उसको जेल दे दिया जाता था, फांसी दी जाती थी। वही जो राम जन्मभूमि का नाम लेगा, जो अयोध्या का नाम लेगा, जो राम का नाम लेगा, उसको सजा दी जाएगी और वो सजा देश की जनता भुगतेगी। इसलिए देश की जनता को 2019 के चुनाव में क्या निर्णय लेना चाहिए, ये स्वयं निर्णय ले, तभी देश का कल्याण होगा, समाज का कल्याण होगा। राम के नाम पर भाजपा आई थी और राम के नाम पर भाजपा चली जाएगी।
महाराज जी, प्रियंका गांधी अयोध्या आई थी और प्रियंका गांधी।
अयोध्या जो भी आएगा, अयोध्या के संत उसका स्वागत करते हैं। अयोध्या की धूली पर प्रियंका गांधी ने आकर हनुमानगढ़ी का दर्शन किया। क्या भारत के प्रधानमंत्री की गद्दी पर बैठने के बाद नरेंद्र मोदी अयोध्या आए, हनुमानगढ़ी का दर्शन किए, रामलला का दर्शन किए, सरजू में डुबकी लगाए, कुंभ मेले में जाकर सफ़ाई कर्मियों के चरण को धो सकते हैं। अयोध्या में आकर के रामलला का चरण धोने का सौभाग्य नरेंद्र मोदी को नहीं मिला, ये उनसे पूछा जाए, मुझसे क्या पूछते हैं आप?